जीहां नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी के हमारे इस यूटूब चैनल में दोस्तों आज हम आपको अमरूत खाने के कुछ बहतरीन फाइदों को बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों बीभीन परकार की जलवायू और अलग अलग रित्यों वाले इस भारत देश में अमरूत ऐसा फल है जो लगवक सभी छेतरों में पायाता है समाने और समझे जाना वाला फल अमरूत बेहत गुलकारी होता है कई उस्थानों पर इसे ज्याम फल के नाम से ज्याना जाता है अमरूत कोबज के लिए अरामबल का काम करता है इस फल में बिटामिन, मिलल और फाइवर काफी मातराय में पायाता है सर्दियों के मौसम में सबसे ज़्यादा पौश्टिक फल अमरूद होता है इसलिए अमरूद को सर्दियों में फलो का राजा भी कहा जाता है अमरूद पेट से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने में बहुती उपयोगी माना गया है अमरूद डायबेटीज जैसे कई गंभीर बिमारियों को नश्ट करता है मूँ में छाले पढ़ जाने की वज़ा से कई लोग खाना नहीं खा पाते हैं तो इसका उपाय यह है कि अमरूद की नई कोमल पत्यों को चबाना या बातुन करने से आराम मिलता है अमरूद खाने से कब्ज और पेट की कई तरह की समस्याएं छुड़कारा मिलता है यह आपके सरीर के मेटापलोजिक को संतूलित रखता है अमरूद का नियमित सेवन करने से इसमें मोजूद पोटैसियम के कानल तोचा का खोया हुआ गुरापन वापस आता है साथी किल मुहासर से छुड़कारा देलाता है मोटापे की मुख्य वज़ा सरीर में केलस्टोल का अस्तर बढ़ना होता है अमरूद में मुझूद फाइबर और अन्यक हनीच तत्वा सरीर से केलस्टोल को कम कर देते हैं जिससे मोटापा घड़ता है साथी किलस्टोल का कम लेवल सरीर को हर्ट अटेक से रहात दिलाता है अगर किसी ब्यक्ति को भांग का नसा चड़ गया हो तो उसे अमरूद के पत्तों का रज पिला कर या चबा कर देने से नसा कम कह जा सकता है अमरूद में बीटामिन, कार्वो हाइडेट और फाइवर भरपूर मातर में होता है या बीटामिन सी का सबसे बेहतरी इंसरोत होता है अमरूद का सेवन पेट साफ करने के अलावा आँखों के लिए भी बहुत फाइदे मंद है अमरूद मलेरिय के प्रभाव को भी कम करता है पके हुए अमरूद खाने से सरीर में हीमोगलोबीन की कमी दूर होती है ऐसे ही नहीं महिलाओं को पका हुए अमरूद ज़रूर खाना चाहिए एनिमिया से पिरतों को भी अमरूद खाने के सला दियाती है वहीं अमरूद हमारी हडियों को भी मजबूत करता है पेट दर्द होने पर पके अमरूद में नमक मिलाकर खाने से पेट दर्द ठीक हो जाता है अमरूद के पत्तों को पीस कर उसमें काना नमक मिलाकर खाने से पेट दर्द ठीक हो जाता है दात में दर्द होने पर अमरूत की पत्यों को दातों से चवाने से दात दर्द ठीक हो जाता है मसूरों में सूजन हो या दर्द हो अमरूत के पत्यों को हलके गरम पानी में उबालकल कूला करने से दात दर्द में काफी फायदा मिलता है अमरूत पर नमक और काली मिर्स लागा कर खाने से कप समंधी रोक दूर होते हैं वहीं जो खाम होने पर पके अमरूत के बीजों को खाने से बहुत यदा लाह मिलता है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी यह जनकारी अच्छी लगी होगी तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और सेर कीजिए और ऐसे ही और मज़दार जनकारी लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए तो जूड़ते हैं आप सभी से एक और ने जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तो